सब्सक्राइब कर लीजे आरवी चैनल को इसलाल बटन को दबाके इसके साथ जो घंटी का निशाने से भी दबा दिये गा ताकि नए स्मार्टफोन की वीडियो जाब तक पहुशती रहे हैं हलो दोस्तो मेरा नाम है आरवी आज इस वीडियो के अंदर में आप सभी के लिए लेकर आया हूँ रियल्मी की तरफ से एक लेटस्ट मॉबाइल जो रियल्मी नभी हाली में लाउंच कर रहा है दोस्तो यह है रियल्मी का C12 तो इस वीडियो में में इस मॉबाइल की अंदर रके हूँ में जाता है लेकिन कमी ये हैं आपको cover नहीं दिया गया वो आपको अलग से ही खरीदना पड़ेगा इसके बाद मिलता है मोबाल एक रैपर के अंदर जिसके detail लुक हम अभी देखेंगे उससे पहले देख लेते हैं box के अंदर आपको दी गई है साइज तो इसका काफी बड़ा है लेकिन इसके अंदर आपको output 5W 2A का ही मिलता है तो ये simple सा 10W का ही charger है बस साइज में काफी बड़ा है तो ये सारा समन आपको मिलता है realme के C12 के साथ 9000 में अब दोस्तो रेट के हिसाब से देखा जाए तो box के contents आपको बहुत जादा normal ही मिलते हैं 9000 इसकी कीमत है कम से कम type C cable, cover और fast charging का support होना चाहिए था लेकिन ये mobile fast charging support भी नहीं करता तो charging में तो काफी जादा time लगेगा तो इस चीज़ के अंदर तो ये mobile मुझे normal ही लगा चली बात कर लेते हैं design के बारे में तो दूस्तो design इसके अंदर आपको मिलता है बहुत जाद अच्छी quality में वैसे glass design तो नहीं दिया गया लेकिन hard plastic के type के design मिलता है तो scratches की problem आपको इस mobile के back panel पे बहुत जादा कम देखने को मिलती है इसके अंदर आपको back panel पे कुछ इस तरी किसे linings देखने को मिल जाती है बीच में तो design के अंदर आपको ये mobile काफी अच्छा मिल जाता है look wise भी और quality wise भी बात करें camera के बारे में तो इसमें आपको उपर की तरफ left side पर 3 camera दिये गए हैं जिसमें पहला है 13 megapixel का बाकी के 2 camera हैं 2-2 megapixel के front camera है इसका 5 megapixel का rate के हिसाब से मुझे इसकी camera की performance नॉर्मल ही लगी बाकी दोस्तो अच्छी चीज ये है इसके अंदर आपको fingerprint scanner मिल जाता है back panel पर दिया गया है बाकी आप देख सकते हैं complete design आपको इस mobile का design कैसा लगा ये चीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा वैसे इसका design look wise भी और quality में भी दोनों सही है बात कर दोस्तो डिस्पले के बारे में तो इस mobile के अंदर आपको display size दिया गया है 6.5 inches का तक्रीबन 6.5 की display दी गई है तो display size तो इसके अंदर आपको बहुत अच्छा मिल जाता है इसके साथ इसके अंदर आपको IPS HD plus display दी गई है अब इसके display की quality कैसी है मैं आपको दिखा देता हूँ उससे पहले दोस्तों बात करें user interface के बारे में तो user interface कुछ इस तरी किसे दिया गया है आप ऐसे उपर के तरह swipe करेंगे आपको सारी applications मिल जाती है इसके अंदर आपको app draw दिया गया है user interface के अंदर मुझे ये mobile normal लगा इस mobile के display बिलकुल full brightness करके मैं आपको करीब से दिखा देता हूँ design जो मिलता है इसके अंदर आपको display में वो मिलता है notch वाला इसे के साथ display के अंदर आपको edges bezels normal दिये गये हैं वाकि दोस्तों अगर आप colors देखेंगे display के तो आपको काफी अच्छे मिल जाते हैं brightness मुझे इस mobile के display की फिर भी इसकी कीमत के इसाब से ठीक लगी तो display का size भी और quality भी इसके अंदर आपको काफी अच्छे मिल जाती है इसे के साथ इसके अंदर दोस्तों ये खूबी भी है आपको side usage इसका design दिया गया है वो curved है तो ये grip करने में काफी अच्छा लगता है left side साब देखेंगे तो sim के trade दी गई है अच्छी चीज़ ये है इसके अंदर आप दो sim card एक memory card तीनों चीज़ एक साथ लगा सकते हैं ये खूबी इसके अंदर आपको मिल जाती है इसके अंदर आपको मिलती है 3GB RAM 32GB के internal storage चले चलते हैं settings के अंदर में आपको दिखा देता हूं कितनी internal storage इसके अंदर आपको free दी गई है तो 32GB में से इसके अंदर आपको मिलती है 19GB के आसपास memory free इतनी memory इसके अंदर आपको free दी गई है इसके साथ अच्छी चीज़ यह है इसके अंदर आपको Android का बिलकुल latest version मिल जाता है Android 10 यह खुब इसके अंदर आपको मिल जाती है Recent application की Windows में आपको दिखा देता हूं proper बड़ी दी गई है इस चीज़ में भी यह mobile काफी अच्छा है बात करें दोस्तो बैटरी के बारे में तो बैटरी इसके अंदर आपको मिलती है 6000 इमेज की बैटरी तो इसके अंदर आपको बहुत ज़दा बड़ी दी गई है एक दिन का बैटरी बैक अप तो इस mobile में आपको अराम से मिल जाएगा और एक दिन से ज़दा ही मिल जाएगा अगर आप एक normal यूजर है बैटरी को लेकर ये mobile बहुत ज़द अच्छा है बात करें दोस्तो प्रोसेसर के बारे में तो इसके अंदर आपको दिया गया है Mediatek का G35 प्रोसेसर अब प्रोसेसर को लेकर मुझे इस mobile में कमी लगी इतना अच्छा प्रोसेसर नहीं दिया गया जितनी ज़दा इसकी कीमत है 9000 खुद Realme के दूसरे mobile इसमें आपको इससे और ज़दा अच्छा प्रोसेसर देखने को मिल जाते हैं अगर आप एक नॉर्मल यूजर है जैसा आप वाटसेप यूट्यू वगरा यूज़ करते हैं तो तो इसके अंदर आपको दिक्कत नहीं आने वाली लेकिन अगर आप एक थोड़े बहुत हैवी यूजर है आपको गेमिंग वगरा पसंद है तो हैवी यूजर के अंदर आपको प्रॉब्लम होगी तो दोस्तों ये सारी खुब्य कम्या आपको मिलती है रियलमी के C12 में, 9000 में चली बात कर लेते हैं अब सबसे में चीज़ आपको इस मोबाल को लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए तो देखी सबसे पहले तो मेंटर ये करता है कि आपको रियलमी पे भरोसा है या फिर नहीं इसके बाद आपकी में जरूत की जो चीज़ हो इस मोबाल में कैसी है क्योंकि इसके अंदर आपको कुछ चीज़ अच्छी भी मिल जाती है और कुछ कमिया भी है तो देखी अगर आपके मेंटर करती है मोबाल की डिस्प्ले तो डिस्प्ले साइज भी और डिस्प्ले का डिसाइन भी और क्वैलिटी भी इसके अंदर आपको काफी अच्छी मिल जाती है इसकी कीमत को देखते हुए अच्छी display के लिए आप ये mobile ले सकते हैं और दोस्तो अगर आपके लिए matter करता है mobile का design तो design की quality भी इसके अंदर आपको काफी अच्छी दी गई है अच्छे design के लिए भी आप ये mobile ले सकते हैं camera को लेकर ये mobile मुझे normal ही लगा अगर आपको सिर्फ camera की वज़े से ही mobile लेना है तो मैं आपसे कहूँगा आप अपना budget कम से कम 10,000 करके कोई और सा mobile देख लिएगा इस range में आपको और दूसरे phones भी देखने को मिल जाते हैं इससे अच्छे camera वाले अगर आप एक normal user ही है camera को लेकर तो आपको इसमें दिक्कत नहीं होगी इसके लब दूसर अगर आपको लिए matter करती है mobile की battery तो battery तो इसके अंदर आपको बहुत जाद अच्छी दी गई है ये इस mobile की सबसे बड़ी खूबी है इसके अंदर आपको battery बहुत अच्छी मिलती है अच्छी battery के लिए आप ये mobile आराम से ले सकते हैं लेकिन आप इस चीज़ का जरूर खयाल रखिएगा इसके अंदर आपको battery तो बहुत अच्छी मिल जाती है लेकिन charger आपको इतना fast नहीं दिया गया normal 10 watt का ही मिलता है तो इस battery को charge होने में भी तकरीबन 3 घंटे से साड़े 3 घंटे का time लगेगा जो कि मेरे हिसाब से भी काफी जादा time है इसके लब दोस्तों आखरे में अगर आपके लिए मैटर करता है mobile का processor तो दीए processor इसके अंदर आपको normal ही दिया गया है heavy use के अंदर इस mobile में आपको दिक्कत होगी अच्छे processor की वज़े से ही अगर आपको mobile लेना है तो मैं आपसे कहूंगा आप अपना बजट 10,000 का करके और दूसरे phones देख लिएगा और खुद इसी range के अंदर आपको realme के दूसरे phones भी देखने को मिल जाते हैं इस mobile से जादा बढ़िया प्रोसेसर को लेकर अब देखा जाए तो दूसरो चार चीजों में तो यह mobile बहुत अच्छा है एक तो इसके अंदर आपको display सही दी गई है दूसरे इसका design बहुत अच्छा है तीसरे इसके अंदर आपको fingerpin scanner दिया गया है और चौती सबसे important खुबी इसके अंदर आपको battery बहुत अच्छे मिल जाती है camera को लेकर तो यह mobile मुझे normal लगा लेकिन दो चीजों को लेकर मुझे इस mobile में काफी बड़ी कमी लगी एक तो charging time बहुत जादा लगेगा इस mobile में और दूसरी कमी यह लगी इसके अंदर आपको processor इतना अच्छा नहीं दिया गया अगर और ज़्यादा better processor होता तो काफी अच्छे रहे था अब दोस्तों यह आपकी ज़रूत के उपर matter करता है हो सकता है आपके लिए battery ही ज़्यादा matter करती है आपके लिए charging time matter ना करे अगर आपका heavy use नहीं है जैसे आपको gaming वगेरा नहीं पसंद आपको game नहीं खेल ले तो भी यह mobile आपके लिए काफी अच्छ रहेगा अब आप बताईगा नीचे comment करके आपको यह mobile कैसा लगा 9000 में यह चीज़ comment करके ज़रूर बताईगा क्या चीज़े इस mobile में आपको पसंद आई क्या नहीं पसंद आई और क्या चीज़े होनी चाहिए थी यह चीज़ comment करके ज़रूर बताईगा वीडियो आपको पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दीजिए वीडियो के निचे जो लाल कलर का बटनों से दुबा के चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए बेल आकन भी दुबा दियागा ताकि नए वीडियो आप तक पहुँचते रहें इसके लाब वीडियो गर आपको helpful लगी तो अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को ज़रूर शेयर कर दिएगा वाट से फेस्बुक पे और दोस्तों अगर आप इस मोबैल का कंपरिजन देखना चाहते हैं किसी और मोबैल के साथ अपने पसंद के तो वो चीज़ भी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा मैं पूरी कोशिश करूँगा आपकी पसंद के मोबैल के साथ इसका कंपरिजन लाने की मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए टेख के बाबाई